तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ lauki ki sabji की रेसिपी बिल्कुल सिंपल तरीके से एक चम्मच तेल में बनेगी और बिना मसाले की। एक खास व्यूवर्स के फरमाइश पर मैं ये रेसिपी डाल रही हूँ, lauki ki sabji की बिल्कुल सिंपल रेसिपी। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते हुए अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है। और यहाँ पर lauki ki sabji बनाने के लिए मैंने लिया है एक के जी की एक लौकी, छोटी सी लौकी, कच्ची सी बिल्कुल। तो लौकी खरीदते हुए ध्यान दें, लौकी का छिलका कच्चा होगा, उसमें नाखून अच्छे से लग जाए, फिर लौकी उस तरीके का लीजिए, सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी, अच्छे से गलेगी और सब्जी अच्छी बनेगी। तो लौकी को पहले धो लेंगे और यहाँ पर लौकी लंबी है तो मैंने तीन टुकड़ों में इसे काट दिया है। अब इसके छिलके निकाल देंगे। लौकी के छिलके की बहुत ही बढ़िया रेसिपी एक बनाऊंगी मैं, आपको अगर देखना हो तो आप ज़रूर बोलिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं इसकी रेसिपी आपके लिए डालूंगी। लौकी जब भी छीलेंगे तो इसे फेंकेंगे नहीं, आप इसके छिलके की मैं जो बताऊंगी और रेसिपी एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। कभी भी लौकी छीलेंगे तो उसे ज़रूर बनाएंगे, इतना टेस्टी बनता है, तो कमेंट में लिख डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने लौकी के छिलके को प्लेट में डाल करके हटा लिया है और जो लौकी है उसे काट करके छोटे-छोटे टुकड़ों में रख लेंगे। जब भी हम मसाले वाली lauki ki sabji बनाते हैं तो मोटे-मोटे पीसेस काटते हैं इसकी, और ये वाली जो सब्जी है उसके लिए जब लौकी काटिएगा तो इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़े में काटिएगा, फिर जल्दी गलेगी और सब्जी बहुत टेस्टी बनेगा। जब हम अपने ही खेत से लौकी तोड़ करके ले आते हैं छोटे-छोटे, फिर हम कढ़ाई में बना लेते हैं इस सब्जी को पतीले में, तो आराम से बन जाता है। पर जब भी बाज़ार से खरीदेंगे तो कढ़ाई पतीले में जितना अच्छा बनाना है हमें नहीं बन पाता है, तो मैं इसे कुकर में ही डालूंगी और दो सीटी लगाने के बाद में ये सब्जी बनाऊंगी। तो सारे कटे हुए लौकी को मैंने कुकर में डाल लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, यानी कि आधा चम्मच। लौकी गल करके क्वांटिटी में कम हो जाता है तो नमक तेज़ हो जाता है, नमक अपने अंदाज से ही डालें। एक छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है और यहाँ पर लिया है पानी चार से पाँच चम्मच। लौकी के अंदर डाल देंगे, लौकी का खुद का पानी निकलेगा, फिर लौकी उसमें पक जाएगा। पर जब हम गैस पर चढ़ाएंगे तो नीचे से लग जाएगा जब तक लौकी का पानी निकलेगा, इसलिए बिल्कुल थोड़ी सी इसमें पानी डाल करके चला देंगे और फिर इस पर ढक्कन लगाएंगे और चूल्हे पर हम चढ़ा देंगे। तीन से चार सीटी आने देंगे, उतने देर में लौकी सॉफ्ट हो जाएगा, पक जाएगा। बाद में हल्दी नमक डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने कुकर को चढ़ा दिया है और चार सीटी लगा दिया है। कुकर का जो भाप है निकल गया है, स्टीम निकल गया है।
अब हम ढक्कन ओपन करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं लौकी की क्वांटिटी काफ़ी कम हो गई है और बहुत अच्छे से पक गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है पीला पीला। इस तरीके से दबा करके देख लीजिए। कई बार लौकी ज़्यादा सूखा हुआ बाजार का लेंगे तो पकता नहीं है, ज़्यादा सीटी लगानी पड़ती है, पर हरा ताज़ा लेंगे तो जल्दी पक जाएगा। अब साइड में करते हैं और कढ़ाई में इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाला है, आधी चम्मच सरसों के दाने, आधी चम्मच जीरा के दाने और डाल लेंगे थोड़ी सी मेथी, यानी कि एक चौथाई चम्मच मेथी का दाना। आप पंचफोरन भी डाल सकते हो यहाँ पर। और थोड़ी ही देर में इस तरीके से मसाले कलर चेंज कर दे तो इसमें डाल देंगे एक सूखी लाल मिर्च और एक हरी मिर्च डाल रही हूँ। सूखी लाल मिर्च तीखी वाली है और हरी मिर्च ज़्यादा तीखा नहीं है। मिर्ची इसमें कम ही डालिए क्योंकि इस lauki ki sabji में मिर्ची ज़्यादा नहीं जाता है। और जैसे ही हल्का सा कलर चेंज हो उसमें डाल देंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज और डाल देंगे दो से तीन कली लहसुन का बारीक टुकड़ों में कटा हुआ या फिर ग्रेट करके भी डाल सकते हो। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। सिर्फ मिर्ची और जीरा राई डाल करके इस सब्जी को बना सकते हैं, फिर भी टेस्टी बनेगा। प्याज को भून लीजिए सुनहरा भूरा होने तक। उसके बाद पानी समेत लौकी को डाल दीजिए। कई बार लौकी से बहुत ज़्यादा पानी निकल जाता है तो पकाने में आप पकाएंगे तो बहुत टाइम लग जाता है। अगर इच्छा हो तो उस पानी को रिमूव कर सकते हैं, बट थोड़ा सा पानी निकलेगा, पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालेंगे तो इसका पानी बहुत ही हेल्दी होता है। लौकी का पानी फेंकना नहीं चाहिए। पानी समेत इसे तड़के के अंदर डाल दीजिए और अच्छे से करची से दबाते हुए थोड़ी देर चला दीजिए, क्योंकि कुकर में पका हुआ है तो बहुत जल्दी ये बन करके तैयार हो जाएगा। लौकी काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। थोड़ा सा चलाते हुए बीच बीच में इस तरीके से दबा देंगे। बस दो से तीन मिनट में सब्जी तैयार हो जाएगी। अच्छे से मैश कर दीजिएगा। यहाँ पर सब्जी तैयार हो चुकी है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। असल बिहार यूपी में ये जो सब्जी है छठ पूजा में अक्सर बनाई जाती है। नहा खा जो होता है छठ पूजे का, उसमें तो पक्का से बनता है ये। तो ये lauki ki sabji बन करके तैयार है। इसे मैं सर्व करती हूँ। हेल्दी भी, टेस्टी भी, बिना मसाले का, और गर्मी में इसे आराम से बना सकते हैं। तेल मसाले खाने का मन नहीं करता है तो सब्जी बहुत ही फ़ायदेमंद, टेस्टी, बिना मसाले की सब्जी है। बहुत ज़्यादा तीखा भी नहीं है। आप कैसे सब्जी बनाते हैं लौकी का, मसाले वाले, बिना मसाले वाले, आप कमेंट बॉक्स में लिख डालिएगा। यूँ तो lauki ki sabji हम कई तरीके से बनाते हैं, कोफ्ता मसाले वाले, lauki do pyaza, पर आज मैं सिंपल सब्जी की रेसिपी शेयर की हूँ। ये वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं दूसरी रेसिपी के साथ। Bye bye.